सभी झारखंडी भाई बंधुओं को जोहार। कैसे हैं आप सब? सब कोई अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। मेरा नाम है विजय और welcome back to my channel Modern English World by Vijay sir. आज हम लोग खोरठा शब्द विचार, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पे देख रहे हैं, क्या पढ़ेंगे? खोरठा शब्द विचार। हम लोग पढ़ रहे हैं, jtet की तैयारी कर रहे हैं हम लोग, और हम लोग उसके अंतर्गत जो ओरिजिनल लैंग्वेज है खोरठा, उसको पढ़ रहे हैं। ठीक है, आज हमारा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और वो है खोरठा शब्द विचार। बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स शब्द विचार को पढ़ना किसी भी लैंग्वेज को पढ़ने के लिए। ठीक है, उसके बाद हम लोग इस पर आगे बढ़ेंगे। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले जो जो मेरे चैनल पर नए हैं एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और कमेंट भी कीजिए और वीडियो पूरा देखिए। ठीक है, चलिए आइए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे, देखिए क्या है, वर्णों की व्यवस्था या मेल से शब्द बनते हैं। ये तो सबको पता है कि वर्णों की व्यवस्था या मेल से क्या बनते हैं, शब्द बनते हैं। जिससे कुछ वर्ण को जब एकत्रित कर देंगे तो वो शब्द बन जाएगा। ठीक है, जो यादृच्छिक होते हैं। ठीक है, अर्थात किसी वस्तु के प्रतीक के रूप में मान लिए जाते हैं। ठीक है, जो भी शब्द होते हैं वो किसी वस्तु के प्रतीक के रूप में मान लेते हैं। अधिकांश शब्दों के निर्माण का कोई तार्किक आधार नहीं होता। जो ज़्यादातर शब्द होते हैं उसके निर्माण के लिए वे कोई भी तार्किक आधार नहीं होता, तर्क नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि किसी वस्तु के लिए कोई शब्द प्रतिनिधि प्रतीक बनाया गया या है। ठीक है, यानी वर्ण व्यवस्था। हर भाषा के अपने शब्द और शब्द भंडार होते हैं। हर भाषा का अपना शब्द और अपना शब्द भंडार होता है, ये तो पता है। चलिए आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं। यहाँ से देखिए, <coughs> माफ कीजिएगा, <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> खोरठा शब्द भंडार के शब्दों को निम्नलिखित वर्गों में बांटा जा सकता है। हम लोग सबसे पहले देखेंगे खोरठा का जो शब्द भंडार है उसको किस किस तरीके से हम लोग बांट सकते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला है तत्सम। क्या है? तत्सम। उसके बाद तद्भव। ठीक है, उसके बाद जो है वो है देशज। ठीक है, देशज यानी ठेठ प्लस ठेठ मूल शब्द। ठीक है, और इसके बाद है विदेशज। विदेशज का मतलब क्या हो जाएगा? तो देसी नहीं है, जो हमारे देश का नहीं, विदेशी शब्द जिसका कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद क्या है देखिए, उसके बाद है जनजातीय भाषाओं के शब्द। जनजातीय भाषाओं के शब्द यहाँ पे कुछ लिए गए हैं और कुछ है मिश्र शब्द जिसको संकर शब्द कहते हैं। तो ये छह तरह का यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं छह भागों में बांटा गया है, ठीक है, खोरठा शब्दों को। आइए देखते हैं, सबसे पहले हमारा क्या था, तत्सम शब्द। तत्सम शब्द हम लोग देखते हैं सबसे पहले क्या है। वैसे शब्द जो संस्कृत से अपने मूल रूप में खोरठा में प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, ध्यान देखिए, वैसा शब्द जो संस्कृत से मूल रूप में खोरठा प्रयोग होते हैं, यानी ऐसा शब्द जैसा संस्कृत में था वैसा ही रहेगा, बदलेगा नहीं खोरठा में भी। जैसे जल, ठीक है, पान, कुंड, गंगा, नगर, फेन, जीत, डमरू, रंक, लेप, है ना, आदि इत्यादि जितने भी ये सब सारे शब्द हैं, ये सब संस्कृत के मूल शब्द है। देखिए कोई तरह का बदलाव इसमें नहीं हुआ है, ठीक है। खोरठा में हिंदी की तुलना में तत्सम शब्दों की भारी कमी है। अब पता है कि ये तत्सम शब्द है, यानी जितने भी शब्द जो मूल रूप में उपयोग होते हैं खोरठा में संस्कृत के, वो शब्द क्या है, बहुत कम है, बहुत कम ही ऐसे शब्द है जिसको हम लोग डायरेक्ट जो संस्कृत में बोलते हैं उसी को बोलते हैं, ठीक है। जैसे जल, जल हम लोग संस्कृत में भी जल कहते हैं, खोरठा में भी जल कहते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो है अर्ध तत्सम। अर्ध तत्सम मतलब क्या हो जाएगा, समझ में आ रहा है, जो आधा तत्सम है, ठीक है, आधा तत्सम है। आधा तत्सम का क्या मतलब हो जाएगा, ऐसे शब्द संस्कृत में शब्दों के निकट होते हैं, जैसे पूर्ण का पूरन, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ऐसा शब्द जो संस्कृत शब्द का निकट है, अर्ध तत्सम यानी आधा आधा मिलता जुलता है। जैसे कर्ण होता है संस्कृत में, उसको क्या कहते हैं, करण। कर्म होगा तो करम, खोरठा में क्या कहेंगे, करम, संस्कृत में क्या कहेंगे, कर्म। उसी तरह धर्म को क्या कहते हैं खोरठा में, धर्म। मर्म को मरम। इसी तरह से धैर्य को धीरज, चूर्ण को चूरन, पत्र को पतर, पुत्र को पुत्र, मित्र को मित्र, गात्र को गतर। इस तरह से देखिए जितने भी ये शब्द है, ये सब शब्द किसमें आ जाएंगे, अर्ध तत्सम। याद रखिएगा, अर्ध तत्सम मतलब जो संस्कृत का ही शब्द है, हूबहू नहीं रखा गया, उसमें थोड़ा बहुत अंतर हो गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है तद्भव। तद्भव क्या है, देखिए तद्भव क्या है। तद्भव वैसे शब्दों को कहते हैं जो संस्कृत से आए हुए माने गए हैं, किंतु उसमें रूपांतर हो गया। क्या हो गया, रूपांतर, चेंज हो गया, तो क्या हो गया, तद्भव हो गया। चेंज हो गया तो तद्भव हो गया, नहीं चेंज हुआ था सेम टू सेम था, तत्सव था, ठीक है। अब देखिए अग्नि, इसको हम लोग क्या कहते हैं, आग, ठीक है, संस्कृत में कहते हैं अग्नि, और उसको हम लोग खोरठा में क्या कहेंगे, आग। उसी तरह से घंटिका क्या हो जाएगी, घंटी, ठीक है। क्षीर को क्या हो जाएगा, खीर। दंश, डंक, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे जितने भी शब्द है आप लोग देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये सब शब्द किस में आएंगे, तद्भव शब्द में आएंगे, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग देखेंगे, और ये भी देखिए यहाँ पे भी बहुत सारे शब्द हैं, आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे शब्द हैं, है ना। लोग यहाँ पे देखिए कितने शब्द हैं जो कि तद्भव में आएंगे, ठीक है। कपूर, है ना, धरती, धरित्री, ठीक है, वर्ती, वर्ती, है ना, ये सब जितने भी शब्द है, क्षेत्र, क्षेत्र, है ना, परेत, प्रेत, ठीक है। <clears throat> तो ये सारा जैसे लौ होता है संस्कृत में, इधर क्या होगा, लोहा होगा, ठीक है।
नग्न होता है, ये लंगा होगा। उसी तरह रात्रि होता है संस्कृत में तो उसका क्या हो जाएगा? रात हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से बदल जाता है। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं, जो थर्ड हमारा है वो है देशज। देशज मतलब क्या हो जाएगा? वैसे शब्द को कहा जाता है जो खोरठा के मौलिक या ठेठ शब्द है। खोरठा के मौलिक शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं? देशज। देश का है, समझना होगा कि देशज क्यों रखा गया नाम, क्योंकि ये देश का है। देश का कहने का मतलब खोरठा का ठेठ शब्द है, यानी मौलिक शब्द है, मूल शब्द है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में हम लेते हैं, एग्जाम्पल में हम लोग क्या लेंगे? एग्जाम्पल देखिए, डूबा, है ना, बहुत सारा ऐसा शब्द है, आपको बहुत सारे शब्द मिलेंगे, बहुत सारे भर भर के शब्द मिलेंगे। डूबा, डोल, समझ रहे हैं ना, डूबा क्या होता है, जिसको कटोरी बोलते हैं, डोल बाल्टी हो गया, डोरा जिसको रस्सी बोलते हैं, डहर मतलब रास्ता हो गया, ठीक है। उसका बाद इंदिरा, ऐसे डांट, घाम, है ना, रौद, बसात, झर, इस तरह से देखिए बहुत सारा वर्ड आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेंगे, बहुत सारा, आप लोग देखते जाइए, ठीक है। बहुत सारा वर्ड है जो आप लोग को देखते मिलेंगे, और जितने भी वर्ड हैं ये सब सब आपके ठेठ वर्ड है, यानी खोरठा का अपना वर्ड यही सब है। बात आ रही समझ में, आप लोग रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, देख सकते हैं कि बहुत सारा वर्ड्स है यहाँ पे, आप लोग देखिए कुछ कुछ वर्ड्स मैं पढ़ देता हूँ, सारे वर्ड्स पढ़ेंगे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। खुजा, खुंटा, खोखी, है ना, ये सारे वर्ड्स जो हैं खोरठा के मूल वर्ड है। बात आ रही समझ में, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, और भी नीचे शब्द है, देखिए ये सारे शब्द खोरठा के शब्द हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे शब्द है, ठीक है। जितने भी शब्द आप लोग देख रहे हैं सारे खोरठा के मूल शब्द हैं, ठीक है ना। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, ये हो गए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे शब्द देख रहे हैं, ये भी शब्द, जितने भी शब्द हैं ये भी खोरठा के मूल शब्द हैं। बहुत सारे यहाँ पे शब्दों की श्रृंखला हम लोग देख रहे हैं, बहुत सारे शब्द हैं, बहुत सारे, आप लोग सब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए, अभी हम लोग देशज पढ़ लिया, अब हम लोग क्या पढ़ेंगे? विदेशक शब्द, ठीक है। विदेशक मतलब क्या? जो विदेशी है। अभी देश, देशज का मतलब क्या पढ़े? जो हमारे देश का है, यानी खोरठा का मूल शब्द है। विशेष विदेशज क्या हो जाएगा? जो बाहर से आया हुआ है, जैसे मशीन, ठीक है, ये इंग्लिश शब्द है तो इसको मशीन ही कहते हैं, लेकिन इसको क्या कहेंगे? विदेशज शब्द, ये विदेशी शब्द है। उसके बाद स्कूल, कॉलेज, टेबुल, पेन, ठीक है, ये सब क्या हो जाएगा? विदेशी शब्द। पर्दा, ठीक है, जितना है, खातिर, खैर, है ना, जो भी है, खून, खुशी, <clears throat> लुंगी, है ना, ये जितने भी यहाँ पे शब्द देख रहे हैं सब क्या हो जाएगा? विदेशज शब्द, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग पांचवा, जो अगला है वो क्या है? जनजातीय भाषाओं के शब्द। जनजातीय भाषाओं के शब्द भी इसमें इस्तेमाल होते हैं खोरठा में। खोरठा में मुंडारी, संथाली, कुड़ुक भाषाओं के शब्द की प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। मुंडारी भाषा का याद रखिएगा, संथाली भाषा का और कुड़ुक भाषा का, ठीक है। ये तीनों ही भाषा कौन सी है? जनजातीय भाषाएं हैं, इनका इस्तेमाल खोरठा में बहुत होती है। जैसे कोरी, कोरी का मतलब क्या होता है? बीस की गिनती, यानी एक कोरी कहते हैं ना, एक कोरी, एक कोरी क्या हो जाएगा? एक कोरी, इसका मतलब क्या हो जाएगा?
बीस। दो कोरी यानी चालीस। हमारे घरों में पुराने समय में दादा दादी इस तरह की गिनती याद रखते थे, एक कोरी दो कोरी करके, ठीक है। उसी तरह से डांगर, डांगर क्या होता है? पालतू जानवर। डांगर मतलब पालतू जानवर, जैसे गाय, बैल, काड़ा, भैंस, ये सबको हम लोग कहते हैं डांगर, ठीक है। उसके बाद चौप, डुम्बा, ओम्बा, ये सारा शब्द जो है एक्चुअली मुंडारी, संथाली और कुड़ुक भाषा का है, जनजाति भाषा का है, और उसको कहाँ लिया गया है? खोरठा में उसको लिया गया। आ रही बात समझ में? चलिए आगे देखते हैं। संकर शब्द। अब देखिए संकर शब्द क्या है? कुछ ऐसे शब्द हैं खासकर गांव या स्थानों के नाम से संबंधित, खोरठा एवं जनजातीय भाषाओं में शब्दों के मेल से बनते हैं। खोरठा एवं जनजातीय भाषा दोनों शब्दों के मेल से बनते हैं, जैसे करेयाडी, ठीक है, पतराहातू, पतरातू इत्यादि, ठीक है। तो इसको कहते हैं संकर शब्द, जो खासकर गांव या स्थानों के नाम होते हैं। संकर शब्द जो होता है वो क्या होता है? गांव या स्थानों का नाम होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और इस तरह का उदाहरण हम लोग दे, देख रहे हैं। और किस भाषा से मिलता है? खोरठा एवं जनजातीय भाषाओं से मिलके बनता है। दो चीज यहाँ पे याद रखने की योग्य चीज है कि एक तो संकर शब्द जो है वो गांव या स्थानों का नाम है, और दूसरा खोरठा और जनजातीय भाषाओं से मिलके बनता है, ठीक है। तो ये छह टाइप्स के हम लोग को यहाँ पे शब्द विचार पढ़ने थे जिसको बांटा गया था, ठीक है। आशा करते हैं कि आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अभी मैं जल्द इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर भी लाने वाला हूं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खूब लगे रहे, खूब मेहनत कीजिए और पढ़ाई को जारी रखिए। Thank you so much.